किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं आशीष शर्मा। आज की इस वीडियो में आपसे बात करेंगे सरसों की खेती के बारे में। जैसा कि किसान भाइयों, कुछ किसान ऐसे हैं जिनकी सरसों की फसल में फूल निकल चुके हैं और कुछ किसान पछेती सरसों की बुआई किए हैं जिनके खेत में सरसों में फूल निकलना चालू हो गया है। ऐसी कंडीशन पे किसान भाइयों कुछ बातों का ध्यान रखना होता है। अच्छी पैदावार, अच्छी वहाँ पर ग्रोथ बढ़ाने के लिए कुछ यहाँ पर तरीके किसान भाइयों अपनाना होता है। कुछ ऐसे हमारे जब फूल निकलना चालू होता है तो फंगीसाइड कीट लग जाते हैं, जिससे हमारी फसल को काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो जाता है। तो आज की वीडियो में उसी बात पे कुछ चर्चा करने वाले हैं, कौन सी दवा का स्प्रे करें, कौन सी सावधानियाँ वहाँ पर रखने की ज़रूरत है, कौन सी दवा का स्प्रे करना चाहिए। किसान भाइयों, सरसों की पैदावार बढ़ाने के लिए फूल अवस्था जो होती है, जो फूल निकलने की स्टेज होती है, सबसे अच्छी स्टेज मानी जाती है। इसी समय से आपकी फसल में जो दाने हैं, दाने का भराव होता है, दाना बनना चालू हो जाता है। इस समय अगर थोड़ी सी लापरवाही अगर आपसे हो गई तो वहाँ पर सरसों में काफ़ी ज़्यादा नुकसान देखने को मिल सकता है। किसान भाइयों, जब सरसों के अंदर फूल अवस्था हो जाती है तो आपको कुछ बातों को ध्यान रखना भी ज़रूरी होता है, जिससे आपकी पैदावार बढ़िया निकले। इस समय आपकी फसलों में कीटों का, जो रोगों का अटैक है, फसल में ज़्यादा देखने को मिलता है। तो इस समय आपको सावधानियां ज़रूर किसान भाइयों दे रखना होता है। जिस भी किसान की सरसों में फूल निकलने की अवस्था हो जाती है या फूल निकलने की अवस्था आ चुकी है, उन्हें पहला कार्य किसान भाइयों करना होता है, वहाँ पर कुछ एनपीके खाद का स्प्रे करना होता है। जैसे जब हमारी फूल की अवस्था आ जाती है तो वहाँ पर दाना बनना चालू हो जाता है, तो सबसे ज़्यादा फास्फोरस की आवश्यकता होती है। इसके लिए किसान भाइयों एनपीके जीरो बावन चौंतीस का किसान भाइयों स्प्रे करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि फास्फोरस से हमारी जो दाने बनते हैं, दानों का भराव अच्छे से होता है, दाना सुडौल बनता है और वहाँ पर जब दाना ठोस बनेगा, मजबूत बनेगा, तो आपको पैदावार भी किसान भाइयों ज़्यादा मिलेगी। तो यहाँ पर आपको लेना है एन पी के जीरो बावन चौंतीस। मात्रा की बात करें तो एक से डेढ़ किलोग्राम लेना है और साथ में किसान भाइयों दूसरा प्रोडक्ट जो लेना है, आपको लेना है बोरान। बोरान की मात्रा की बात करें तो 100 ग्राम आपको 200 लीटर पानी में घोल बनाकर अच्छी प्रकार वहां पर एक एकड़ के लिए आप स्प्रे कर सकते हैं। ये स्प्रे आपके फूलों को झड़ने से रोकेगा और आपका दाना जो है चमकदार व मजबूत और ठोस किसान भाइयों बनाएगा।
दूसरा किसान भाइयों, यहाँ पर आपको सावधानी रखनी है। दूसरा जो हमारा फसल में फंगिसाइड और कीटनाशक का भी प्रयोग किसान भाइयों करना होता है। सरसों की फूल अवस्था ऐसे होती है कि वहाँ पर बहुत सारे रोगों को देखने को मिलता है, बहुत सारे कीट लगने जाते हैं, जिससे कीटनाशक का किसान भाइयों यहाँ स्प्रे करने की ज़रूरत पड़ती है। जो आप स्प्रे करने जा रहे हैं किसी भी कीटनाशक का, तो बहुत ज़्यादा आपको हैवी कीटनाशक नहीं लेना है, बहुत हल्का कीटनाशक लेना है। ज़्यादा तेज़ अगर लेंगे जिससे सरसों की फूलों को नुकसान भी हो सकता है। और क्योंकि सरसों में कुछ ऐसे हमारे कीट होते हैं, मित्र कीट होते हैं, जो उनको भी नुकसान पहुंच जाता है, जो एक पौधे से दूसरे पौधे में खाना देने का अच्छा सा काम करते हैं और उसको पैदावार बढ़ाने में आपकी मदद करते हैं। जैसे हमारा ये मधुमक्खियाँ हुई, जो मधुमक्खियाँ होती हैं वो सरसों की पैदावार बढ़ाने में मदद करती हैं, इसलिए सरसों में हल्के कीटनाशक का आपको यहाँ पर प्रयोग करना चाहिए। इसके लिए आप यहाँ पर कीटनाशक ले सकते हैं, एकटारा नाम से आता है। तो जो हमारा एकटारा में टेक्निकल की बात करें तो होता है थियामेथॉक्सम 25 परसेंट डब्ल्यू जी फॉर्म में आता है। तो थियामेथॉक्सम जो 25 परसेंट डब्ल्यू जी नाम से आता है, 100 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से आप ले सकते हैं। इसके साथ किसान भाई एक हारू नाम से आता है, टेबुकोनाजोल 10 परसेंट प्लस सल्फर पैंसठ परसेंट डब्ल्यू जी फॉर्म में आता है। 300 ग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से 200 लीटर पानी में आपको घोल बना करके स्प्रे कर देना है। ये स्प्रे आपकी फसल में फंगस जनित रोग होते हैं, फंगिसाइड रोग होते हैं, रोगों से किसान भाइयों बचाएगा। आपकी जो वहाँ पर सल्फ़र है, सल्फ़र किसान भाइयों क्या होता है कि तिलहनी वाली फसल में सल्फ़र डालने से जो तेल की मात्रा है बढ़ने में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इसलिए किसान भाइयों इन दवाओं का स्प्रे अगर कर देते हैं तो आपकी सरसों में।